Hello friends, welcome to more creative. दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। आज तीन दिसंबर दिन रविवार है, वह हिंदी महीना अगहन और कृष्ण पक्ष की षष्ठी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और आप हमें प्रदेश के किस जिले से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक कर दे ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। दोस्तों आज सुबह आठ बजे से परिणाम आएंगे। परिणाम को देखते हुए कमलनाथ जी ने कहा कि तीन दिसंबर को मध्य प्रदेश में होगा नौ प्रभात। इसी के साथ उन्होंने कार्यकर्ताओं से आह्वान भी किया है। दोस्तों कमलनाथ जी ने एक बार फिर कांग्रेस के विजय का विश्वास जताते हुए अपने कार्यकर्ताओं से मतगणना वाले दिन पूरी तरह सतर्क और सक्रिय रहने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा है कि वे मतगणना वाले दिन पूरे समय प्रदेश कार्यालय में रहेंगे, साथ ही सबके संपर्क में भी रहेंगे। बालाघाट एवं भिंड जिले के लाहर सहित कई स्थानों को लेकर वो निर्वाचन आयोग में छेड़छाड़ की शिकायत भी कर चुके हैं। ऐसे में कमलनाथ जी लगातार कार्यकर्ताओं से अनुरोध कर रहे हैं कि वो मतगणना स्थल पर कड़ी निगरानी रखें और किसी भी तरह की समस्या होने पर उन्हें तुरंत सूचित करें। इस प्रकार कमलनाथ जी ने अपने सभी कार्यकर्ताओं से तीन दिसंबर के लिए आह्वान किया है। दोस्तों cm Shivraj सिंह चौहान ने किया बड़ा दावा। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में भारी बहुमत से सरकार बनाएंगे हम। दोस्तों cm Shivraj सिंह चौहान ने एक बार फिर मध्य प्रदेश में सरकार बनाने का दावा किया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी भारी बहुमत के साथ प्रदेश में सरकार बनाने जा रही है। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को लाडली बहनों ने आशीर्वाद दिया है, वहीं भांजे और भांजियों का भी साथ मिला है और इस बार सीटों को लेकर अब तक के सब अनुमान फेल हो जाएंगे, अर्थात प्रचंड बहुमत के साथ प्रदेश में सरकार हम बनाएंगे। cm Shivraj सिंह चौहान ने कहा कि उम्मीद जताई गई है कि रविवार को उगने वाला सूरज एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी के लिए जीत का पैगाम लेकर आएगा। दोस्तों मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी ने कहा है कि कल के बाद कांग्रेस ईवीएम पर उठाएगी सवाल। नरोत्तम मिश्रा जी ने कांग्रेस द्वारा एग्जिट पोल पर सवाल खड़े करने पर कहा कि अभी कल तक और रुक जाओ, ईवीएम पर भी सवाल खड़े किए जाएंगे। अभी एग्जिट पोल पर सवाल है, यह कांग्रेस पार्टी है, यह जब हारती है तो किसी पर भी सवाल खड़े कर देती है। इस प्रकार से उन्होंने प्रदेश में भाजपा की जीत का दावा किया है। वहीं मध्य प्रदेश में सरकार और मुख्यमंत्री के बारे में कहा कि प्रदेश में बीजेपी की सरकार बन रही है, लेकिन मुख्यमंत्री कौन होगा यह आला कमान ही बताएगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जो पार्टी तय कर दे वही बनेगा। दो सौ तीस विधायकों में से कोई भी मुख्यमंत्री बन सकता है। वहीं खुद के बारे में उन्होंने कहा कि मैं किसी भी दौड़ में नहीं हूं।
दोस्तों, कांग्रेस ने प्रत्याशियों से कहा है कि जीतने पर तत्काल भोपाल पहुंचे, अन्यथा बीजेपी द्वारा ऑपरेशन लोटस हो सकता है। दोस्तों, चुनाव परिणाम आने से पहले कांग्रेस अलर्ट मोड पर है। कांग्रेस ने प्रत्याशियों को जीतते ही तत्काल भोपाल आने के निर्देश दिए हैं। इधर काउंटिंग से पहले शनिवार को कमलनाथ जी और मध्य प्रदेश के प्रभारी रणदीप सुरजेवाला भोपाल पहुंच गए हैं। इन्होंने यहां पर मोर्चा संभाल लिया है। कई प्रत्याशी भी मतगणना से पहले कमलनाथ जी और सुरजेवाला जी से मिलने भोपाल पहुंचे। वहीं निर्दलीय प्रत्याशियों से बात करने को लेकर कमलनाथ जी ने कहा कि इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, हम पूर्ण बहुमत के साथ प्रदेश में सरकार बनाएंगे। दोस्तों, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि जनवरी तक अयोध्या एयरपोर्ट पूरी तरह बनकर तैयार हो जाएगा। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि अयोध्या के एयरपोर्ट का निरीक्षण हम लोग कर रहे हैं। योगी जी और हम दोनों साथ में निरीक्षण करेंगे और हमारा टारगेट है कि इस महीने में अयोध्या का एयरपोर्ट पूर्ण रूप से तैयार हो जाए। उसी के बाद ग्वालियर प्रस्थान करके ग्वालियर एयरपोर्ट का भी निरीक्षण किया जाएगा। वहीं सिंधिया जी ने कहा कि अगले डेढ़ माह में देश में करीब आठ एयरपोर्ट हम तैयार कर रहे हैं, जिसमें ग्वालियर, जबलपुर, अयोध्या, पुणे, कोल्हापुर और तिरुचिपल्ली है। इसके साथ ही आठ हवाई अड्डे और टर्मिनल्स हमारे तैयार हो जाएंगे और उन्हें स्वयं प्रधानमंत्री जी देश को समर्पित करेंगे। दोस्तों, प्रदेश की राजधानी भोपाल में धारा 144 लागू हो गई है, जिसके तहत अब जुलूस और रैली निकालने पर रहेगा प्रतिबंध। भोपाल कलेक्टर आशीष सिंह ने धारा 144 के तहत प्रतिबंधात्मक आदेश जारी किए हैं। ऐसे में सभी तरह के जुलूस, रैली, आयोजन और एक जगह लोगों के एकत्रित होने आदि के लिए अनुमति लेनी होगी। यदि किसी ने बिना अनुमति के आयोजन किए तो संबंधित के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, बालाघाट जिले में कमलनाथ जी की सरकार के लिए हनुमान चालीसा का पाठ किया जा रहा है। राजनीतिक दल अपनी जीत के दावे कर रहे हैं तो कहीं पार्टी कार्यकर्ता जीत की प्रार्थना लेकर भगवान की शरण में पहुंच रहे हैं। शनिवार को कांग्रेस कार्यकर्ताओं व समर्थकों ने बालाघाट जिले के वार्ड नंबर 11 स्थित हनुमान मंदिर में मध्य प्रदेश में कांग्रेस की जीत के लिए हनुमान चालीसा का पाठ किया। वहीं प्रदेश कांग्रेस के आह्वान पर कांग्रेसियों ने मध्य प्रदेश की सभी 230 सीटों में कांग्रेस प्रत्याशियों की जीत की प्रार्थना की और मतगणना के दिन बालाघाट सहित प्रदेश भर में शांति व्यवस्था बनी रहे, ऐसी भी कामना की। दोस्तों, भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने कहा है कि मध्य प्रदेश में ही नहीं बल्कि राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भी भाजपा की सरकार बनेगी। दोस्तों, भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और इंदौर की सबसे चर्चित विधानसभा सीट क्रमांक एक से प्रत्याशी कैलाश विजयवर्गीय पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में भाजपा की जीत के प्रति आश्वस्त दिखाई दिए हैं। अर्थात उनका कहना है कि पांचों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार बनेगी। वहीं उन्होंने कहा है कि हमने विकास किया है, इसलिए जनता हमें प्यार कर रही है।
और हमें फिर से सरकार में ला रही है। जब भी कांग्रेस हारती है तो आरोप हमेशा वह ईवीएम पर ही लगाती है। दोस्तों, सीहोर वाले पंडित प्रदीप मिश्रा जी की कथा में जेसीबी और मिक्सर की मदद से बन रहा है भोजन प्रसाद। दोस्तों, यह कथा भिंड जिले में हो रही है। भिंड जिले के दंदरोवा धाम में सीहोर वाले पंडित प्रदीप मिश्रा की शिव महापुराण कथा चल रही है। यहाँ रोजाना दो से तीन लाख लोग कथा सुनने भी आ रहे हैं। वहीं यहाँ का भंडारा चर्चा में है। यहाँ भोजन प्रसादी बनाने के लिए जेसीबी और मिक्सर का उपयोग किया जा रहा है। दोस्तों, यदि आप भिंड जिले के आसपास से हैं तो ज़रूर इस भंडारे का और कथा का आनंद लें। इस प्रकार से जानकारियाँ थी। तो मिलते हैं सर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।